और जम्शेटपू टेंग डिलर वेलफेर संगठन के स्री निवास राओ और फसीनु राओ हत्याकांट की जाच सिवियाई से कराने की मांग की गई है गोलमुरी चर्च परिसर में जमशेपू 10 डिलर वेलफेर संगठन ने समवादाता सम्मेलंका आयो जनक्या उस दोरान संगठन के चेर्में वलवीर सिंग, महासचीव परमजित सिंग, पवन मारवा, रगुईर सिंग, बजाज और मिर्टक की पतनी डियन अनुराधा और पुत्र डी पवन मौजुद थे सिंगराव 10 डिलर थे, वे 24 जून 2010 को सराय केला में मजदूरों को छोड़ जुग सलाई निवासी, कैटरोश शंकर महराज के साथ बाइक से जमशेपुर आ रहे थे जब वे रांगामादी के पास पहुँचे तभी एक बाइक पर तीन नकाब पोश आये और सीनु राओ को गोली मार कर हत्या कर दी उस समय शंकर महराज ने पुलिस को सूचना दी और हत्याकान का गवाह बना पुलिस ने बन बिहारी महतो और राम प्रसाद महतो को गरफतार कर जेल भीज दिया तीसरा हत्यारा गरफतार नहीं हुआ इस समय में जब भी मर्तक परिवार वाले पुलिस से उस्ते तो उनको टाल दिया जाता था इससे नाराज परिजनों ने सीवी आई से जाच कराने की मांग की है संगठन के बलजीत सीम ने सीवी आई जाच की मांग करते हुए कहा जो रिकॉर्ड था इससेशन में और हमारे परिचर में उनका सारा फून नंबर एड्रस उनको दे दिया उसके बाद आज तक उस राजू का पता नहीं कि राजू कहा गया बना आस्ट उन्होंने उसके बाद जिकर के जब ज़्कर करते हैं तो एस-प अपना रुटबा में आ जाता है होता या आप आप जाधा-चाँ कानून जानते है आप थोड़ी काम करें काम करेंगे अपक forehead खिख है हमारे बोलने से आप अस पर आप जास तो किजे वह पतनी डियन अनुराधा ने इंसाफ की मांग की है कि अब यह आप आपकें सीवी यह से लिए इस लिए लिए लेकिन सीवी इस वास तो है लेकिन सीवी